Nothing phone 1 में काफ़ी सारे बग्स आ गए थे यहाँ पे nothing os 1.5.3 के बाद, और यहाँ पे मैंने एक बग वाला वीडियो भी बनाया था अलग से, जिसमें आपको मैंने बताया था कि कितने बग्स आपको यहाँ पे मिलते हैं। वो वाला वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जा करके यहाँ पे देख सकते हैं, आई बटन पे कहीं पे आपको दिख जाएगा और साथ ही साथ उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, तो वो वाला वीडियो जाकर देख सकते हैं। तो आपको पता चल जाएगा कि 1.5.3 जो है nothing os 1.5.3 उसमें आपको कितने बग्स मिलते थे। लेकिन अब यहाँ पे nothing phone 1 के अंदर जो है एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट आ गया है। जल्दी से सेटिंग्स के अंदर चलते हैं। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद यहाँ पे चलते हैं सिस्टम के अंदर और यहाँ पे चलते हैं सिस्टम अपडेट। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पे एक नया अपडेट आ चुका है, जो कि यहाँ पे बहुत ही छोटा अपडेट है 16.61 MB का, जिसमें जो है दो बग्स फिक्स किए गए हैं। सबसे पहला है fixed an issue causing notification to not appear when quick setting is active. इसका मतलब यह है कि यहाँ पे जो आपके क्विक सेटिंग टॉगल्स है वो यहाँ पे नहीं आ रहे थे, और साथ ही साथ इसमें यहाँ पे कॉलिंग वाला फिक्स भी दिया गया है। जैसे कि अगर आपको यहाँ पे कोई भी कॉल रिसीव होता है तो कॉल वगैरह जो है यहाँ पे दिखाता नहीं है आंसर और रिजेक्ट, होपफुली वो भी यहाँ पे फिक्स हो जाए तो काफी बढ़िया हो जाएगा। साथ में यहाँ पे fixed an issue preventing the NFC toggle to function as intended. यहाँ पे जो इसका एनएफसी वाला टॉगल है ना वो यहाँ पे ढंग से काम नहीं कर रहा था। मैंने भी इसको टेस्ट किया हुआ है अपने एनएफसी सोनी के हेडफोन्स के साथ, वो यहाँ पे काम नहीं कर रहा था। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो एनएफसी वाला बग है वो भी इस वाले अपडेट में फिक्स किया गया है। इतना कुछ बड़ा अपडेट नहीं है, लेकिन यहाँ पे दो मेजर जो बग है वो यहाँ पे फिक्स किया गया है। तो चलिए जल्दी से डाउनलोड और इंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे फाइनली हमारा फ़ोन जो है बूट हो चुका है अपडेट होने के बाद, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्टअप स्क्रीन जो है थोड़ा सा और फास्ट हो सकता है। लेकिन अब बात करूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए ये चीज़ यहाँ पे फिक्स करने की बात हुई थी, तो यहाँ पे ये अपडेट के बाद भी ये देख सकते हैं बहुत लेट आया। अगर यहाँ पे देख सकते हैं पूरा एक्सटेंड करने के बाद जा कर के ये आ रहा है, ये देख सकते हैं ये अपडेट के बाद भी अभी भी ढंग से ये जो है नहीं हुआ है। देख सकते हैं यहाँ पे update successful system update, okay पे क्लिक कर देंगे। सक्सेसफुली अपडेट तो हो गया, लेकिन देख सकते हैं यहाँ पे अभी भी हल्का फुल्का जो है ये वाला चीज़ देखने को मिल रहा है। तो nothing phone 1 के अंदर मुझे ऐसा लगता है कि यार यहाँ पे जो बग्स है ना वो फिक्स होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं, काफ़ी सारे बग्स हैं। इवन ये वाला अपडेट जो आया है 16 एम बी का, वो भी मुझे उतना कुछ अच्छा काम करता हुआ नहीं दिख रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने ही मैंने यहाँ पे फ़ोन जो है स्टार्ट किया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से जो है अभी भी ये वाला बग ठीक नहीं हुआ है। तो यहाँ पे जो नोटिफिकेशन पैनल वाला जो बग है वो तो अभी तक ठीक नहीं हुआ, लेकिन यार यहाँ पे हम बात कर लेते हैं एनएफसी वाला बग। तो यहाँ पे जो मेरे पास एक एनएफसी का हेडफोन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये है सोनी का फ्लैगशिप हेडफोन, जहाँ पे आपको एनएफसी देखने को मिल जाता है। ये देख सकते हैं एनएफसी का आपको यहाँ पे टैग मिलता है। हेडफोन मैंने यहाँ पे ऑन कर लिया है, एनएफसी भी मैंने यहाँ पे ऑन कर लिया है। सिंपली अभी आपको यहाँ पे ऐसे टैप करना है और देख सकते हैं यहाँ पे ब्लूटूथ अपने आप ऑन हो गया और यहाँ पे कनेक्टिंग दिखा दिया हेडफोन के साथ। तो यहाँ पे कनेक्टेड भी दिखा दिया, तो इसका मतलब ये है कि ये जो है कनेक्ट हो चुका है, Phone जो है हमारा कनेक्ट हो चुका है हमारे हेडफोन के साथ। तो डेफिनेटली जो एनएफसी है वो यहाँ पे अच्छे तरीके से काम करना शुरू कर चुका है, लेकिन यहाँ पे जो क्विक टॉगल वाला है ना वो अभी भी कभी कभार जो है थोड़ा बहुत ग्लिच करता है। जैसे कि अभी भी जो ये क्विक वाला जो पैनल है, इसके जो सेटिंग्स है, इसके जो ये टॉगल्स है ना, वो अभी भी यहाँ पे कभी कभार जो है पूरे तरीके से ब्लैंक चले जाते हैं। तो ये वाला सॉफ्टवेयर अपडेट उतना कुछ खास मुझे नहीं लगा, हालांकि एनएफसी वाला बग यहाँ पे फिक्स हो चुका है। लेकिन अगर आपको ये वाला अपडेट यहाँ पे सिस्टम अपडेट के अंदर जाकर के नहीं देखने को मिलता तो आप इसे मैनुअली भी कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं उस अपडेट का जो पैकेज फाइल है उसका लिंक दे दूंगा, उसको आप यहाँ पे मैनुअली जाकर के भी इंस्टॉल कर सकते हैं। बाकी इतना था इस वीडियो में, आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।